हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से आपके अपने चैनल में। दोस्तों आज हम फिर से वीडियो Album के बारे में बात करेंगे, सॉरी wedding album के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों एक फ्रेंड का कमेंट आया था कि हमें शॉर्टकट तरीके में दोबारा बताएं सर कि हम कैसे wedding album का साइज बना सकते हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। सिंपल यहाँ से एक फ़ोटो ओपन कीजिए, मैं आपको बताने के लिए ओपन कर रहा हूँ दोस्तों फ़ोटोज़ वैसे ही, ठीक है। इसको मैं यह इतना क्रॉप कर लेता हूँ। तो इसका मुझे साइज़ बनाना है शॉर्टकट तरीके से, तो विंडो में जाइए आप, एक्शन पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। ये मैंने पहले से एक्शन बना रखा है, इसको डिलीट कर देता हूँ एक बार मैं। और यहाँ जाइए आप, या तो यहाँ जाके न्यू एक्शन पे क्लिक कर सकते हैं आप, ओके, या यहाँ से भी सीधा आप न्यू एक्शन बना सकते हैं। ओके दोस्तों, इतना काम होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ बटन सेलेक्ट करना है। जो हमारे फंक्शन कीज होते हैं उसमें से आप कोई भी बटन इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। एफ एट में इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ दोस्तों आप अपने साइज़ का नाम लिख सकते हैं, जैसे एस I Z E बारह इंटू छत्तीस, तो मुझे पता चल जाएगा कि कौन सा ये साइज़ है, और रिकॉर्ड कर दीजिए, ठीक है। इमेज साइज़, इमेज में जाके इमेज साइज़ होता है ना जो ये रहा, इस पर आप ये यहाँ इंचेज हो तो सेम सेमी हो तो इंचेज करके यहाँ जो भी आपके Album का साइज़ हो उसे भर दीजिए, ठीक है। यहाँ रेजोल्यूशन दो सौ या ढाई सौ रख लेना और ओके कर दीजिए, ठीक है। ये देखिए, और हमें बीच में लाइन लगानी है तो आल्ट we और ई से ये शॉर्टकट आ जाएगा इसका, और आप इस पे बीच में लाइन लगानी है। अठारह छत्तीस का हाफ अठारह हो गया, तो इसको मैंने बीच में लाइन लगा दी, ठीक है। और इसको आप यहाँ से स्टॉप कर दीजिए। इतना काम होने के बाद दोस्तों हमारा एक्शन बन चुका है। अब हम इस पे बनाएंगे एक बैकग्राउंड और शीट लगाएंगे इस पर wedding album की, ठीक है। मैं आपको आज इसमें इसको यहाँ से मैं कलर चूज कर लेता हूँ। ये मैंने कलर सेलेक्ट कर लिया है और ये जो पार्ट था मैंने दोबारा पेस्ट कर दिया, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा ब्लर कर देता हूँ, जी से इसको मैंने ब्लर कर दिया और ओके कर दीजिए। अब आपको दोस्तों लेयर में जाके एफ सेवन से लेयर ओपन हो जाते हैं, और यहाँ दोस्तों आप देख लीजिए कि कौन सा आपको सही लग रहा है, ठीक है। तो मैं इसको ये ठीक लग रहा है मुझे, तो इसको ओवरले पे कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इसको आप थोड़ा सा चाहें तो इसकी जो ओपेसिटी है वो कम कर सकते हैं, जैसे यहाँ से मैं कर रहा हूँ ना, देखिए मैं शॉर्टकट कर रहा था, आप यहाँ से कर सकते हैं, ओके। तो इतना कम होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि हमारे इस पे हम इसको जोड़ दीजिए सभी लेयरों को एक बार, ताकि ये देखिए हमारी बैकग्राउंड रेडी हो चुकी है। अब हम simple control A, control X और कंट्रोल we करके इसकी डबल लेयर बना लेते हैं, ठीक है। इस लेयर को सिलेक्ट कीजिए और इस पर हम ऐसे एक डब्बी बना देंगे। कंट्रोल जे दबाएंगे तो ये देखिए, और इसको आप कंट्रोल you से वाइट कर दीजिए तो हमारी डब्बी ये बन चुकी है एक, ठीक है। इसको हम कॉपी करके ऊपर ले जाएंगे। ओके दोस्तों, अब हम यू के द्वारा यहाँ सॉरी यहाँ से ये वाला जो टूल है दो नंबर, उसको सिलेक्ट करके और यहाँ आप मामूली सा उसको स्मूथनेस के लिए बॉर्डर दे दीजिए, सॉरी ये स्मूथनेस के लिए इंक्रीज़ कर दीजिए यहाँ। और ये देखिए ये ज़्यादा हो रहा है, मुझे इतना नहीं चाहिए तो मैं इसको और भी कम कर देता हूँ, पॉइंट टू कर दिया मैंने। और शिफ्ट दबाकर आप यहाँ से इसको कीजिए ऐसे, ठीक है। और भी कम करना है तो आप इसको पॉइंट एक कर दीजिए। शिफ्ट दबाकर होगा ये कि ये स्क्वायर डब्बी बनेगी बिल्कुल, ये पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया था, ठीक है। और इसको मैं यहाँ इतना बना लेता हूँ। ओके, कंट्रोल एंटर दबाइए और बैकग्राउंड इसकी लेयर, ये जो ये लेयर वन को सिलेक्ट कीजिए और इसको भी आप कर दीजिए, इसको ब्लैक कर देता हूँ मैं। ओके, अब कंट्रोल टी दबाइए और यहाँ से माइनस पैंतालीस भर दीजिए, तो ये हमारा कंट्रोल एंटर दबाएंगे तो ये हट जाएगी, सॉरी एंटर दबाएंगे तो ये टी वाला हट जाता है, ठीक है। ये हमारा इतना काम हो चुका है दोस्तों। अब अब हम सिंपल आप यहाँ से इसको जूम कर लीजिए पहले और इसको हटा देता हूँ एक बार मैं टूल को टैब के द्वारा हटाया मैंने, और एम टूल सेलेक्ट करना है आपको और यहाँ से आप इसको यहाँ तक सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। अब आप ऊपर लेके जाना है इसको तो सेलेक्ट में जाइए और ट्रांसफॉर्म लिखा है ना, इसके द्वारा आप इसको सिंपल खींच के ऊपर कर दीजिए। ओके दोस्तों, अब हमें इस पार्ट की कॉपी करनी है तो कंट्रोल जे दबा दीजिए। कंट्रोल जे दबाने से ये कॉपी हो जाएगा। ये देखिए कॉपी हो गया। इसको मैं थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ, थोड़ा सा, ताकि अलग दिख सके, ठीक है। ओके, कंट्रोल जे दबाएंगे और इसकी एक कॉपी हम और कर लेते हैं। इसको आप लाइट कर दीजिए। कंट्रोल जे दबाने से दोस्तों इस लेयर की एक कॉपी और हो गई है और इसको कंट्रोल you से मैं थोड़ा सा लाइट कर देता हूँ। ओके, और ओके कीजिए। कंट्रोल, ये देखिए लेयर्स में दिखा रहा हूँ आपको, कंट्रोल ब्रैकेट से मैं इसको पीछे कर देता हूँ।
कंट्रोल ब्रैकेट से मैंने पीछे किया था, ये हल्का सा बॉर्डर आ गया इस पर, ठीक है। ये देखिए, इसको आप थोड़ा सा ऊपर कर देंगे तो ये बॉर्डर और भी दिखेगा आपको, ठीक है। ये देखिए हमारा ये बॉर्डर लग चुका है अच्छे तरीके से। अब हमें दोस्तों इस पर थोड़ा सा काम करना है, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। ओके, अब आप अपनी फ़ोटोज़ लेके आइए। सबसे पहले ये फ़ोटो है को खींच के मैं इधर ले आया। ये दोस्तों खींच के फ़ोटो को सिंपल आल्ट और टैब दबाया मैंने और ये photoshop को ओपन किया और ऐसे खींच के मैं इधर ले आया, ठीक है। इस तरीके से मैंने शॉर्टकट यूज़ किया था। इसको आप जितना हिस्सा आपको चाहिए उतना आप लगा दीजिए, मुझे इतना हिस्सा चाहिए इसका। और फैदर मैं इसको दूंगा दो सौ का, ठीक है। फैदर स्मूथनेस के लिए होता है। और या तो कट करके आप उधर पेस्ट कर दीजिए या मूव टूल से कर दीजिए। मैं इसको कंट्रोल एक्स करता हूँ और कंट्रोल डब्ल्यू से इसको बंद करता हूँ। ये फ़ोटो क्रैप्ट लग रही है मेरे को लगता है, तो इसी फ़ोटो को मैं ओपन करके इस पर आपको समझा देता हूँ। कंट्रोल ए एक्स किया दोबारा से, फिर मैं यहाँ जाऊँगा और इसको मैं दोबारा से एक बार पेस्ट कर दूँगा। डब्ल्यू से सेलेक्ट किया और कंट्रोल शिफ्ट we से पेस्ट कर दिया, ठीक है। ओके दोस्तों, तो इसको मैं ब्लैक एंड वाइट कर देता हूँ थोड़ा सा, ताकि आपको थोड़ा सा अलग लगे ये फ़ोटो। ये टोन दे देता हूँ इसको। ओके, इसको येलो कर येलो कर देता हूँ यार। इमेज एडजस्ट और कैनन मिक्सर से आप इसको आई ए एक्स इसका शॉर्टकट है, इसको आप ब्लू यहाँ करके और इसको येलो कर लीजिए। ओके, तो अब ये थोड़ा सा आपको अलग लगेगी, वो फोटो एक क्रैप्ट थी इसलिए, ठीक है। ओके, तो अब आप क्या कीजिए, इस फोटो को सिलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट लोड सिलेक्शन और ओके कीजिए, और फैदर थोड़ा ज़्यादा दे दीजिए इसको। कंट्रोल आल्ट डी से आप शॉर्टकट फैदर दे सकते हैं। पचास का मैंने फैदर दिया और जितने बार इसको डिलीट मारना है उतने बार ही उसको मारना है, ठीक है दोस्तों। पांच बार इसको डिलीट करेंगे हम। एक सॉरी सेलेक्ट इनवर्स कीजिए पहले, कंट्रोल शिफ्ट आई दबाकर सेलेक्ट इनवर्स, एक दो तीन चार और पांच बार मैंने इसको किया डिलीट, ठीक है। इसी प्रकार इसको और ओके, सेलेक्ट इनवर्स, फैदर दिया पचास का ही, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है दोस्तों। तो ये एक जैसा बॉर्डर लगेगा इस पर। ओके, इतना काम होने के बाद दोस्तों अब हम इस पे आते हैं। इस पे दोस्तों हम एक लाइटिंग देते हैं सबसे पहले, अच्छी लगेगी। यहाँ से लाइटिंग मैंने बना रखी है कुछ, आपको मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि कैसे लाइटिंग बनती है। इस लाइटिंग को मैंने ओपन किया और सिंपल यहाँ जाके मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, मूव टूल से ले गया और इसको मैं यहाँ से करके देख लेता हूँ। स्क्रीन करना है या जो भी आपने करना है वो आप करके देख लेना, जिस पे आपको सेटिंग लगे। वैसे ये स्क्रीन या मल्टीप्लाई पे बहुत अच्छा इसका इफेक्ट आता है, तो मैं इसको स्क्रीन कर देता हूँ। ओके ओके, तो ये एक अच्छा इफेक्ट लग रहा है। ये वाइट लाइट आपको ज़्यादा दिख रही है तो इसको थोड़ा सा कम करने के लिए आप इरेजर इस पर चला दीजिए। बिल्कुल आसान तरीके से बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। ये देखिए इरेजर मैं इस पर थोड़ा सा लगा देता हूँ, ज़्यादा लग गया है तो ट्वेंटी करके आप इसकी ओपेसिटी फिर कर दीजिए, ठीक है। ओके, इसको थोड़ा सा यहाँ कर दीजिए आप। ओके, और अब हम इस पे आएंगे। इस बैकग्राउंड पे आप एक फ़ोटो लगाइए। मैं ये फ़ोटो ओपन करता हूँ और कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स करके और इसको बंद कर देता हूँ। तो आप सेलेक्ट में जाइए, लोड सिलेक्शन और ओके कीजिए। सॉरी, इसको सेलेक्ट कीजिए, इसको सेलेक्ट कीजिए लेयर को, इस लेयर को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट और लोड सिलेक्शन और ओके करिए, ठीक है। तो ये लेयर सेलेक्ट हो चुकी है और कंट्रोल we से, कंट्रोल शिफ्ट we से आप इसको पेस्ट कर दीजिए। इसको जूम कर देता हूँ मैं थोड़ा सा और इस पर भी आप इरेजर से मिक्स कर दीजिए इसको, ठीक है। इरेजर से आप इसको यहाँ ओपेसिटी सौ करके और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए। ओके, तो अब आप इस पर इफेक्ट देना चाहते हैं तो कोई भी इफेक्ट दे सकते हैं। मैं सिंपल ये जो लेयर है इसको कंट्रोल जे दबाकर इसकी कॉपी करूँगा और कंट्रोल ब्रैकेट से इसके ऊपर ले आया, ठीक है। अब यहाँ से दोस्तों मैं इसको देखूँगा कि कौन सा कलर अच्छा लग रहा है, वो इफेक्ट इसको दे दूँगा। जो भी आपको अच्छा लगे कलर वो आप इफेक्ट दे सकते हैं। अगर आप ये फीका सा इफेक्ट पसंद करते हैं तो ये दे सकते हैं, अदरवाइज जो आपको अच्छा लगे वो इफेक्ट आप यहाँ इसके ऊपर इंक्रीज़ कर दीजिए, ठीक है। ओके, तो मैं इसको ये इफेक्ट दे देता हूँ, ये इस पर अच्छा लग रहा है मुझे। आप चाहें तो कोई भी इफेक्ट जो आपको अच्छा लग रहा हो वो आप दे सकते हैं, ठीक है। इस पर मैं थोड़ा सा बॉर्डर लगा देता हूँ। इसको सेलेक्ट करें, ये देखिए दोस्तों, और एडिट में जाके स्ट्रोक दबाएंगे। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं इसलिए मैं थोड़ा सा जल्दी में इनको बता देता हूँ।
ये जो मैं आपको बताता हूँ इसलिए उनकी न्यू यूजर कई बार होते हैं तो उनके लिए मैं ये बताता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इतना काम होने के बाद दोस्तों इसको भी सिलेक्ट कीजिए आप, इस पर आप चाहें तो कुछ भी रख सकते हैं। मैं जैसे ये फ़ोटो है, चाहें तो आप ये फ़ोटो है, जैसे इसका मैं ये पार्ट है जो गहना है इसको मैं कट किया और यहाँ पेस्ट कर सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पोर्ट्रेट वगैरह या कोई हैंड्स वगैरह कुछ भी यूज कर सकते हैं। फ़ोटो के अकॉर्डिंग आप देख लीजिएगा कि आपने क्या यूज करना है। ओके, तो ये सेट हो चुका है। इसको थोड़ा सा मैं कंट्रास्ट कर देता हूँ ताकि अच्छा लगे। ओके, ठीक है, इसको आप थोड़ा सा चाहें तो पीछे दिखा सकते हैं। कंट्रोल टी से मैं इसको करता हूँ पेस्ट, और इसको आप यहाँ भी थोड़ा सा दिखा सकते हैं, और इसको आप इरेजर टूल से बाकी मिटा दीजिए, ठीक है। ओके, तो अब हम इस पर थोड़ा सा एक एनिमेशन का यूज करेंगे। एनिमेशन फ्लावर्स होते हैं जो, ये देखिए मैंने पहले ही सिलेक्ट करके रख रखे हैं सभी कुछ, तो आप ये आसानी से आपको नेट पे मिल जाते हैं, तो आप उनका यूज कीजिए, ठीक है। कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स से मैं इसको कट करके और यहाँ पेस्ट कर दूँगा। ओके, आपको जितना पार्ट इसका चाहिए उतना आप यूज कीजिए। ओके, तो अब आप यहाँ से देखिए कौन सा आपको अच्छा लग रहा है वो आप कर दीजिए। इसको स्क्रीन करते हैं। स्क्रीन करने से ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन ये ज़्यादा वो है, हार्ड करते हैं, ठीक है। ओके, तो इसको ये करते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार आप इसको यहाँ भी लगा सकते हैं चाहें तो, इस तरीके से मैं इसको यहाँ लगा देता हूँ। इसकी ओपेसिटी अगर कम को ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं आप। ओके, अब यहाँ कुछ मैं वर्डिंग लिख देता हूँ। यहाँ मैंने वर्डिंग लिख दी। ओके, इसको शेडो दे देते हैं थोड़ी सी। ये देखिए, इस तरीके से दोस्तों आप अपने जो माइंड का यूज करके आप कैसे भी Design चेंज कर सकते हैं। इसमें आप चेंजिंग करके भी देखिएगा, जैसे यहाँ गोल करके, यहाँ कुछ और चेंज करके, यहाँ चेंज करके, इफेक्ट चेंज करके देख सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज का स्मॉल सा टॉपिक और बहुत ही अच्छा टॉपिक था ये, आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब करें अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो।